विचार शक्ति ही सर्वोपरि है। शारीरिक, सामाजिक, राजनीतिक और सैनिक संसार में बहुत प्रकार की शक्तियां विद्यमान हैं, किंतु इन सब शक्तियों से भी बढ़कर एक शक्ति है जिसे विचार शक्ति कहते हैं। विचार शक्ति सर्वोपरि है। उसका एक मोटा सा कारण तो यह है कि विचार शक्ति निराकार और सूक्ष्माति सूक्ष्म होती है और अन्य शक्तियां स्थूलतर। स्थूल की अपेक्षा सूक्ष्म में अनेक गुना शक्ति अधिक होती है। पानी की अपेक्षा वाष्प और उससे उत्पन्न होने वाली बिजली बहुत शक्तिशाली होती है। जो वस्तु स्थूल से सूक्ष्म की ओर जितनी बढ़ती जाती है, उसकी शक्ति भी उसी अनुपात से बढ़ती जाती है। मनुष्य जब स्थूल शरीर से सूक्ष्म, सूक्ष्म से कारण शरीर, कारण शरीर से आत्मा और आत्मा से परमात्मा की ओर ज्यों-ज्यों बढ़ता है, उसकी शक्ति की उत्तरोत्तर वृद्धि होती जाती है। यहाँ तक कि अंतिम कोटि में पहुंचकर वह सर्वशक्तिमान बन जाता है। विचार सूक्ष्म होने के कारण संसार के अन्य किसी भी साधन से अधिक शक्तिशाली होते हैं। उदाहरण के लिए हम विभिन्न धर्मों के पौराणिक आख्यानों की ओर जा सकते हैं। बहुत बार किसी ऋषि, मुनि और महात्मा ने अपने शाप और वरदान द्वारा अनेक मनुष्यों का जीवन बदल दिया। ईसाई धर्म के प्रवर्तक ईसा मसीह के विषय में प्रसिद्ध है कि उन्होंने न जाने कितने अपंगों, रोगियों और मरणासन व्यक्तियों को पूरी तरह केवल आशीर्वाद देकर ही भला चंगा कर दिया। विश्वामित्र ऐसे ऋषियों ने अपनी विचार एवं संकल्प शक्ति से दूसरे संसार की ही रचना प्रारंभ कर दी थी और इस विश्व ब्रह्मांड की, जिसमें हम रह रहे हैं, रचना भी ईश्वर के विचार स्फुरण का ही परिणाम है। ईश्वर के मन में एकोहम बहुस्यामी का विचार आते ही यह सारी जड़ चेतनमयी सृष्टि बनकर तैयार हो गई और आज भी वह उसकी विचार धारणा के आधार पर ही स्थिति है और प्रलय काल में विचार निर्धारण के आधार पर ही उसी ईश्वर में लीन हो जाएगी। विचारों में सृजनात्मक और ध्वंसात्मक दोनों प्रकार की अपूर्व, सर्वोपरि और अनंत शक्ति होती है। जो इस रहस्य को जान जाता है वह मानो जीवन के एक गहरे रहस्य को प्राप्त कर लेता है। विचारणाओं का चयन करना स्थूल मनुष्य की सबसे बड़ी बुद्धिमानी है। उनकी पहचान के साथ जिसको उसके प्रयोग की विधि विदित हो जाती है, वह संसार का कोई भी अभिष्ट सफलतापूर्वक पा सकता है। संसार की प्रायः सभी शक्तियां जड़ होती हैं। विचार शक्ति चेतन शक्ति है। उदाहरण के लिए धन अथवा जन शक्ति ले लीजिए। अपार धन उपस्थित हो, किंतु समुचित प्रयोग करने वाले कोई विचारवान व्यक्ति न हो तो उस धन राशि से कोई भी काम नहीं किया जा सकता। जनशक्ति और सैनिक शक्ति अपने आप में भी कुछ नहीं है। जब कोई विचारवान नेता अथवा नायक उसका ठीक से नियंत्रण और अनुशासन कर उसे उचित दिशा में लगाता है, तभी वह कुछ उपयोगी हो पाती है, अन्यथा वह सारी शक्ति भेड़ों के गल्ले के समान निरर्थक रहती है। शासन, प्रशासन और व्यावसायिक सारे काम एकमात्र विचार द्वारा ही नियंत्रित और संचालित होते हैं। भौतिक क्षेत्र में ही नहीं, उससे आगे बढ़कर आत्मिक क्षेत्र में भी एक विचार शक्ति ही ऐसी है जो काम आती है। न शारीरिक और न सांपत्तिक कोई अन्य शक्ति काम नहीं आती। इस प्रकार जीवन तथा जीवन के हर क्षेत्र में केवल विचार शक्ति का ही साम्राज्य रहता है। किंतु मनुष्य की सभी मानसिक तथा बौद्धिक स्फूरणाएं विचार ही नहीं होते। उनमें से कुछ विचार और कुछ मनोविकार तथा बौद्धिक विलास भी होता है। दुष्टता, अपराध तथा ईर्ष्या द्वेष के मनोभाव, विकार तथा मनोरंजन, हास विलास तथा क्रीड़ा आदि की स्फूरणाएं बौद्धिक विलास मानी गई हैं। केवल मानसिक स्फूरणाएं ही विचारणीय होती हैं, जिनके पीछे किसी सृजन, किसी उपकार अथवा किसी उन्नति की प्रेरणा क्रियाशील रहती है। साधारण तथा सामान्य गतिविधि के संकल्प विकल्प अथवा मानसिक प्रेरणाएं विचार की कोटि में नहीं आती है। वे तो मनुष्य की स्वाभाविक वृत्तियां होती हैं जो मस्तिष्क में निरंतर आती रहती है। यों तो सामान्यतया विचारों में कोई विशेष स्थायित्व नहीं होता। वे जल तरंगों की भांति मानस में उठते और विलीन होते रहते हैं। दिन में न जाने कितने विचार मानव मस्तिष्क में उठते और मिटते रहते हैं। चेतन होने के कारण मानव मस्तिष्क की यह प्राकृतिक प्रक्रिया है। विचार वे ही स्थायी बनते हैं जिनसे मनुष्य का रागात्मक संबंध हो जाता है। बहुत से विचारों में से एक दो विचार ऐसे होते हैं जो मनुष्य को सबसे ज्यादा प्यारे होते हैं। वह उन्हें छोड़ने की बात तो दूर, उनको छोड़ने की कल्पना तक नहीं कर सकता। यही नहीं, किसी विचार अथवा विचारों के प्रति मनुष्य का रागात्मक झुकाव विचार को न केवल स्थायी अपितु अधिक प्रखर तेजस्वी बना देता है। इन विचारों की छाप मनुष्य के व्यक्तित्व तथा कर्तृत्व पर गहराई के साथ पड़ती है। रागात्मक विचार निरंतर मथित अथवा चिंतित होकर इतने दृढ़ और अपरिवर्तनशील हो जाते हैं कि वे मनुष्य के विषय व्यक्तित्व के अभिन्न अंग की भांति दूर से ही झलकने लगते हैं। प्रत्येक विचार जो इस संबंध से संस्कार बन जाता है, वह उसकी क्रियाओं में अनायास ही अभिव्यक्त होने लगता है। अतएव आवश्यक है कि किसी विचार से रागात्मक संबंध स्थापित करने से पूर्व इस बात की पूरी परख कर लेनी चाहिए कि जिसे हम विचार समझकर अपने व्यक्तित्व का अंग बनाए ले रहे हैं, वह वास्तव में विचार है भी या नहीं। कहीं ऐसा न हो कि वह आपका कोई मनोविकार हो और तब अपना व्यक्तित्व उसके कारण दोषपूर्ण बन जाए। प्रत्येक शुभ तथा सृजनात्मक विचार व्यक्तित्व को उभारने और विकसित करने वाला होता है। प्रत्येक अशुभ और ध्वंसात्मक विचार मनुष्य का जीवन गिरा देने वाला है। विचार का चरित्र से घनिष्ठ संबंध होता है। जिसके विचार जिस स्तर के होंगे, उसका चरित्र भी उसी कोटि का होगा। जिसके विचार क्रोध प्रधान होंगे, वह चरित्र से भी लड़ाकू और झगड़ालू होगा। जिसके विचार कामुक और स्त्रैण होंगे, उसका चरित्र वासनाओं और विषय भोग की जीती जागती तस्वीर ही मिलेगा। विचारों के अनुरूप ही चरित्र का निर्माण होता है। यह प्रकृति का अटल नियम है। चरित्र मनुष्य की सबसे मूल्यवान संपत्ति है। उससे ही सम्मान, प्रतिष्ठा, विश्वास और श्रद्धा की प्राप्ति होती है। वही मानसिक और शारीरिक शक्ति का मूल आधार है। चरित्र की उच्चता ही उच्च जीवन का मार्ग निर्धारित करती है और उस पर चल सकने की क्षमता दिया करती है। निम्नाचरण के व्यक्ति समाज में नीची दृष्टि से ही देखे जाते हैं। उनकी गतिविधि अधिकतर समाज विरोधी ही रहती है। अनुशासन और मर्यादा जो कि वैयक्तिक से लेकर राष्ट्रीय जीवन तक की दृढ़ता की आधारशिला है, निम्नाचरण व्यक्ति से कोई संबंध नहीं रखती है। आचरणहीन व्यक्ति और एक साधारण पशु के जीवन में कोई विशेष अंतर नहीं होता।
जिसने अपनी यह बहुमूल्य संपत्ति खो दी, उसने मानो सब कुछ खो दिया। सब कुछ पा लेने पर भी चरित्र का अभाव मनुष्य को आजीवन दरिद्र ही बनाए रखता है। मनुष्यों से भरी इस दुनिया में अधिकांश संख्या ऐसों की ही है जिन्हें एक तरह से अर्ध मनुष्य ही कहा जा सकता है। वे कुछ ही प्रवृत्तियों और कार्यों में पशुओं से भिन्न होते हैं, अन्यथा वे एक प्रकार से मानव पशु ही होते हैं। इसके विपरीत कुछ मनुष्य बड़े ही सभ्य, शिष्ट और शालीन होते हैं। उसकी दुनिया सुंदर और कलाप्रिय होती है। इसके आगे भी एक श्रेणी चली गई है जिनको महापुरुष, ऋषि मुनि और देवता कह सकते हैं। समान हाथ पैर और मुंह, नाक, कान के होते हुए भी और एक ही वातावरण में रहते मनुष्यों में यह अंतर क्यों दिखलाई देता है? इसका आधारभूत कारण विचार ही माने गए हैं। जिस मनुष्य के विचार जिस अनुपात में जितने अधिक विकसित होते चले जाते हैं, उसका स्तर पशुता से उसी अनुपात से श्रेष्ठता की ओर उठता चला जाता है। असुरत्व, पशुत्व, ऋषित्व अथवा देवत्व और कुछ नहीं, विचारों के ही स्तरों के नाम है। यह विचार शक्ति ही है जो मनुष्य को देवता अथवा राक्षस बना सकती है। संसार में उन्नति करने के लिए धन, अवसर आदि बहुत से साधन माने जाते हैं, किंतु एक विचार साधन ऐसा है जिसके द्वारा बिना किसी व्यय के मनुष्य अनायास ही उन्नति करता जा सकता है। मनुष्य के विचार परमार्थपरक, परोपकारी और सेवापूर्ण हों तो समाज में उसे उन्नति करने के लिए किन्हीं अन्य साधनों की आवश्यकता नहीं रहती। विचारों द्वारा मनुष्य बहुत बड़े समुदाय को प्रभावित कर अपने अनुकूल कर सकता है। साधनपूर्ण व्यक्तियों को अपनी ओर आकर्षित कर सकता है। विचारों की विशालता मनुष्य को विशाल और उनकी निकृष्टता निकृष्ट बना देती है। विचार संपत्ति से भरे भरे व्यक्तित्व को उन्नति करने के लिए किन्हीं अन्य उपकरणों, उपादानों और साधनों की अपेक्षा नहीं रहती। अकेले विचारों के बल पर ही वह जितनी चाहे उन्नति करता जा सकता है। मन और मस्तिष्क जो मानव शक्ति के अनंत स्रोत माने जाते हैं और जो वास्तव में हैं भी, उनका प्रशिक्षण विचारों द्वारा ही होता है। विचारों की धारणा और उनका निरंतर मनन करते रहना मस्तिष्क का प्रशिक्षण कहा गया है। उदाहरण के लिए, जब कोई व्यक्ति अपने मस्तिष्क में कोई विचार रखकर उसका निरंतर चिंतन एवं मनन करता रहता है, वे विचार अपने अनुरूप मस्तिष्क में रेखाएं बना देते हैं। ऐसी प्रणालियां तैयार कर दिया करते हैं कि मस्तिष्क की गति उन्हीं प्रणालियों के बीच ही उसी प्रकार बंद कर चलती है जिस प्रकार नदी की धार अपने दोनों कुलों से मर्यादित होकर। यदि दूषित विचारों को लेकर मस्तिष्क में मंथन किया जाएगा तो मस्तिष्क की धाराएं दूषित हो जाएंगी, उनकी दिशा विकारों की ओर निश्चित हो जाएगी और उसकी गति दोषों के सिवाय गुणों की ओर न जा सकेगी। इसी प्रकार जो बुद्धिमान मस्तिष्क में परोपकारी और परमार्थी विचारों का मनन करता रहता है, उसका मस्तिष्क परोपकारी और परमार्थी बन जाता है और उसकी धाराएं निरंतर कल्याणकारी दिशा में ही चलती रहती है। इस प्रकार इसमें कोई संशय नहीं रह जाता कि विचारों की शक्ति अपार है। विचार ही संसार की धारणा के आधार और मनुष्य के उत्थान पतन के कारण होते हैं। विचारों द्वारा प्रशिक्षण देकर मस्तिष्क को किसी ओर मोड़ा और लगाया जा सकता है। अस्तु बुद्धिमानी इसी में है कि मनुष्य मनोविकारों और बौद्धिक स्फूर्णाओं में से वास्तविक विचार चुन लें और निरंतर उनका चिंतन एवं मनन करते हुए मस्तिष्क का परिष्कार कर डालें। इस अभ्यास से कोई भी कितना ही बुद्धिमान, परोपकारी, परमार्थी और मुनि मानव या देवता का विस्तार पा सकता है। पुस्तक विचारों की अपार और अद्भुत शक्ति, लेखक पंडित श्री राम शर्मा आचार्य। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, कमेंट और शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल RishiChintan को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको आने वाले सभी वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। धन्यवाद।